आज मैं विज्वल बेसिक में इवेंट्स क्या होता है चुंकि विज्वल बेसिक इवेंट ड्रिवेंट प्रोग्रामिंग है इसका मतलब यह होता है कि इवेंट ड्रिवेंट प्रोग्रामिंग ऐसी प्रोग्रामिंग जिसका कोडिंग का एग्जेकुशन इवेंट पर डिप फ्रॉग्राइम का मतलब यह होता है कि जो कोडिंग का execution depends होता है event पे और event का मतलब होता है user का action जब तक user का action नहीं होगा coding का execution नहीं होगा इस लिए इस programming को event reven programming कहते हैं event fire होगा तो coaching execute होगा यहाँ पर कुछ events के नाम हम इसे ढहले हमें मैं जो इवेंट्स है उसके जनकरी में आपको दे रहा हूं तो इवेंट्स में हमारे सामने इवेंट्स में है click event, dbl click, key price, lost focus, got focus, mouse down, mouse over, mouse move, mouse up यह कुछ मैं event के नाम बता रहा हूं इसका मतलब यह हो रहा है कि user के द्वारा action event that means user के द्वार action यहां पर सचसे पहला लिखा हुआ है click click मतलब user जब जाके उस पे mouse से click करेगा जब click करेगा तो वो उसमें लिखा हुआ coding execute होगा तो उस time को user के action को यदि उसने click किया है तो वो कहलाएगा click event उसी परकार से जस्ट गगल मैंने लिखा हुआ है dbl click यानि कि mouse से double click करेंगे तो उस पे लिखा हुआ coding execute यदि आप single click करेंगे तो उसका coding execute नहीं होगा यह event है और यह event user के action को event हम कह रहे है तो हमारे सामने click और double click है इसी प्रकार से key press का मतलब यह होता है कि जब keyboard से मैं कोई भी key को प्रेस करता हूँ उस time कोई भी click को मैं प्रेस करता हूँ तो उस time पे जो उसमें लिखी हुई coding है वो execute होगी नेक्स्ट है lost focus lost focus और got focus focus हम लोग एक यूज करते हैं टैब बटन होता है की बोड में टैब से हम लोग क्या करते हैं मेरे पास example के लिए मैं हमारे पास एक form डिल के जाने तो मैं form 1 है और इसे मैंने एक command button रखा हुआ है यह है command 1 और दूसरा है command 2 सबसे पहले ध्यान देंगे यहां पर कि टैब बटन का मैं यूज करता हूँ तो जैसा ही टैब बटन को मैं प्रेज करता हूँ command 1 से वो जंप कर जाता है उसका selection कहा चला जाता है command 2 पर चला जाता है इस टाइम पर जब हम टाइम बटन दबाते है तो वो कहा जा रहा है command 1 से command 2 पर जा रहा है यानि कि command 1 के लिए call साइवेंट हुआ lost focus हुआ और command 2 के लिए god focus हुआ अब हमने coding किस पर की हुई है suppose मैंने lost focus पर coding ही नहीं करी है मैंने god focus पर करी है जबकि lost focus कहा हो रहा है command 1 मंगर उसमें मैंने coding ही नहीं कि तो वह execute नहीं होगा क्योंकि जिस टेम पर जो चीजे हो रही है suppose एक टेम पर मैं दो चीजे भी कर सकता हूँ तो । यहां से जब करके लिए lost focus हुआ और इसमें god focus हुआ मैंने lost focus में coding की हुई है God focus में नहीं किया है तो इसका coding execute हुआ क्योंकि इसका lost focus हुआ God focus वहाँ जा रहा है but मैंने coding नहीं के लिए can do it तो यूजर का एक्शन जैसे ही होता है तब तक उसके अंदर नहीं होती है है नेक्सट है months dawn most or mouse move i months up Hi Mouse माउस डाउन का बतलब होता है मैं जब किसी भी सपोज मैंने आपर माउस को रखा मैं MAUSE DOWN कर दों इहां देंगे MAUSE DOWN अभी मैंने इसे release नहीं किया है release कर ओंगा तो MAUSE UP हो जाएगा MAUSE DOWN जैसे ही DOWN करूंगा Coding Execute होगा क्योंकि event अभी MAUSE DOWN के लिखा हुआ इसी परकार से MAUSE OVER कि मैं MAUSE को Just उसके उपर ले जाता हूँ MAUSE OVER किसी भी objective उससे related coding execute होगी इसी और लिखा हुए mouse move mouse move का मतलब mouse को मैं यदि command one के उपर रखता हूँ तो ये तो हुआ over but मैं उसके अंदर move करता हूँ ऐसा अंदर में ध्यान देंगे किस जिस object में command one के अंदर में ही मैं उसे move करता हूँ तो उसके अंदर लिखी वी coding execute होती है माउस आप माउस आपका मतलब यह होता है कि जब मैं mouse को down किया इस टाइम पर coding down वाली होगी जैसे मैं छोड़ रहा हूँ कि यह क्या होगा आप mouse up event होगा यह different different event आपके पारे मतलब